नमस्ता तोस्तों स्मार्ट एलेक्ट्रिक सेल्ट्रिक वाई संगार एनर्जिस दौरा पेश किया जाता है नान सोलर प्योर साइन वे इनवाटर जो कि आपके कैपिसिटी रेंज और बजट रेंज में भी एवेलेबल होता है जिसनी आपकी ज़रूरत घर से लेके आपके दु दो सो यह तक की बैटरी के सपोर्ट करने वाला एक मात्र यह यूपियस है जिसमें आप चार्जिंग करें लो फाइफ एमपियर से लेके फिप्टीन एमपियर तक आप सेटेबल कर सकते हैं तो इस सिस्टम को हम ओपिन करेंगे और आपको दिखाएंगे स्मार्ट फीचर ज जो कि आपके website के दौरा भी मिल जाती है संगानर विजीट करने पे आपको वेफशाइट पर विजीट करते ही आपको customer support लिंक मिलता है लिंक में आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं जैसा कि आपको toll 3 अमबर मिल जाता है एमेल अडरे अटर जाता है और एक आपको complaint form भी मिल जिसमें आप system के photo के साथ साथ आप अपनी शिकायद भी दर्ज कर सकते हैं तो सबसे बड़ी चीज होती है customer support और हमनों इसे जारी करते हैं system के manual में आपको सब दिख जाता है कि यह inverter का load कितना चलेगा इसमें protection क्या क्या है, alarm क्या है तो system में यह आपको एक silica jb मिल जाता है जिससे system moisture control होता है आप system के बाहर ही लुप को देखेंगे कि mechanical force को कम करने के लिए बिल्कुल अच्छे से pack किया होता है जिसमें transportation में कोई भी दिक्कत नहीं आती है तो हम इस system को बाहर निकालेंगे और दिखाएंगे आपको क्या-क्या features है 2224V का inverter आपके लिए बहुत ही मौतब हो जाता है क्योंकि यह आपकी घरे लूप करड़ जितने भी होते हैं washing machine से लेके समर तक यह सारे operating system सारे चल जाता है और आप देखेंगे कि इसमें system के साथ साथ एक प्यारा सा display है जो कि system का internally parameter आपको digitally so होता है जैसा कि battery voltage inverter पे load percentage और भी सारी चीज़े और जो आपकी settings के लिए यह मिल जाते हैं आपको switches यह switches आई system को smart बनाती है जैसा कि एक ही switch लगा है इसमें on-off का तो आपको on-off करने के लिए एक switch मिल जाता है battery selection switch है मतलब यह है कि आप इसमें battery और latest battery दोनों battery यूज़ कर सकते हैं screen hold का option मिल जाता है अगर कोई आप actually battery के जो parameters होते हैं inverter के parameters होते हैं load से लेके battery तक सारे parameters होते हैं तो आप hold कर सकते हैं दूसरा है charging setting यह बहुत ही system को खास बनाता है जैसे कि आप अगर चाहें तो low battery low capacity की battery यूज़ कर सकते हैं जैसे कि 50 यह से लेके 200 यह तक battery के capacity के ही साब से आप charging set कर सकते हैं 5 ampere, 10 ampere और 15 ampere और जो system का mode है UPS mode, inverter mode मतलब यह inverter वहाँ भी सक्रिये है जहां पे आपको voltage की दिक्कत है यानि कि जो आपको input grid voltage 90 volt है, वहाँ भी यह system operating में आ सकता है मात्रा आपके एक switch issue करने से inverter mode में जो system की operating grid accepting voltage है वो 90 volt से लेके 270 volt है और UPS mode पे 180 volt से लेके 280 volt तक है system के back side की बात करें तो यह system back side भी खास है अगर system के अंदर internally कोई भी problem आ जाती है तो system में बिल जाता है आपको एक बहुत ही खास चीज़ जिसमें आपको manual bypass है, manual bypass तब काम करता है जब system के अंदर internally कोई भी दिक्कत आ जाती है तो आप manual bypass करने से system में मिलने वाला जो input grid voltage है उसी voltage को operating आपका जो भी load operate हो रहा है वो directly grid से operate होना सुरू हो जाता है जो कि मेंस के short circuit protection की बात करें तो इसमें resetable fuse लगा हुआ है जो कि आप बार बार fuse बदलने की समस्याओं से आप छुट करा पा सकते हैं system के output लेने के लिए आपको एक socket मिल जाता है जिससे आप एक high efficiency socket है जिसमें आपको बहुत ही अच्छा load carry कर सकते हैं बैटरी टर्मिनल आपको inbuilt मिल जाता है तो इससे इंटर्नली आपको कोई भी connection करने के जरूरत नहीं है आपको नार्मली से बैटरी connect करने है और आपका system open हो जाता है तो installation के लिए भी बहुत ही easy है cooling fan के लिए कि cooling fan भी इसका बहतर है जिससे system कभी भी heat नहीं हो सकता और यह system लागाता चलता रहता है system पे एक serial number आपको मिल जाता है जो कि हमारी customer support के लिए बहुत ही जरूरत होती है और इसमें आपको साथ-साथ मिल जाते हैं grid input range और rating और जो model number होता है वो क्योंकि आपको model number भी जानने की बहुत ही जरूरत होती है क्योंकि आपका system कितने capacity का है कितनी battery voltage लगती है वो सारी शीचे होती है centric के पास आपके पास सारे option होते हैं जितनी आपकी जुरूरत है उसी साथ से आपको हर एक range में non-solar pure sign wave inverter मिल जाते हैं एक ग्यारव सो भी यह से लेकर 600 वीए और डबल बैटरी में आपको वाइस सो भी यह से लेकर 3000 वीए तक नान-solar inverter अबिलेबल होते हैं अगर आप चाहें इस को खरीदने के लिए तो हमारे e-commerce portal www.centric.com पर विजीट कर सकते हैं और दो डिलेवरी प्राप्त कर सकते हैं तो चुने अपना smart inverter smart electric centric के साथ आपको भरो सा smart electric centric thank you